इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lamosyn 100 Tablet का इस्तेमाल अकेले या दूसरी दवाओं के साथ दौरे को रोकने और नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, यानी कि फिट बैठता है। यह तंत्रिका आवेगों को कम करके काम करता है जो दौरे का कारण बनते हैं। यह भ्रम, बेकाबू मरोड़ते आंदोलनों, जागरूकता की हानि और भय या चिंता जैसे लक्षणों को कम करने में मदद कर सकता है। दौरे की आवृत्ति को नियंत्रित करके यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आत्मविश्वास के साथ करने में मदद करेगा। यह आपको कुछ ऐसी गतिविधियां करने की अनुमति भी दे सकता है जिन्हें करने से आपको अन्यथा मना किया जाएगा या करने से डरेंगे, यानी कि जैसे तैराकी और ड्राइविंग। इस दवा को प्रभावी ढंग से काम करने में कई सप्ताह या महीने लग सकते हैं क्योंकि खुराक को समायोजित किया जाता है। सभी निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करें और अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा से अधिक गोलियां कभी न लें। सबसे प्रभावी होने के लिए इसे नियमित रूप से लेने की आवश्यकता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Lamosyn 100 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Lamosyn 100 Tablet एक मिर्गी रोधी दवा है। यह मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधि को कम करके दौरे या दौरे को नियंत्रित करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।